हेलो फ्रेंड्स, मैं malikakhurana healthyrecipeshome में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे palakdaltadka, जो कि बहुत टेस्टी बनती है। यूपी बिहार में इसे sagpaita भी कहते हैं। तो चलिए palakdaltadka बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दाल को भिगो लेते हैं। तो उसके लिए हमने ये थ्री फोर्थ कप उड़द धुली दाल ली है, जो कि वाइट कलर की होती है, और साथ में हाफ कप हमने चने की दाल ली है। इन दोनों दाल को मिक्स करेंगे और तीन से चार बार पानी से वॉश कर लेंगे। हमने तो यहाँ चना और उड़द की दाल ली है, आप चाहें तो तुअर, मूंग और मसर भी ले सकते हैं। अब इसे कुकर में डालेंगे और साथ में नमक और हल्दी डाल देंगे और तीन विसल आने तक कुक करेंगे। फ्लेम ऑफ करेंगे और कुकर के प्रेशर को अपने आप रिलीज़ होने देंगे। अब हम पालक लेंगे और इसे अच्छे से वॉश कर देंगे। पालक को भी तीन से चार बार वॉश करेंगे। अब हम इसकी लीव्स तोड़ लेते हैं। आप चाहें तो पालक को कट करने के बाद भी वॉश कर सकते हैं। अब हम पालक को बारीक बारीक काट लेंगे। तड़के के लिए हमने अदरक, लहसुन, प्याज, टोमेटो सबको हमने रफली चॉप कर लिया है। टोमेटो के साथ हमने दो हरी मिर्च भी ले ली है। जिंजर और गार्लिक को ब्लेंडर में चॉप करेंगे। एक कढ़ाई लेंगे और इसमें घी डाल देंगे। घी गर्म हो जाए तो इसमें हम क्यूमिन सीड्स, जीरा डाल देंगे और साथ में ही अदरक लहसुन भी डाल देंगे, जिसे हमने ब्लेंडर में चॉप किया है। आप चाहें तो जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं। जिंजर गार्लिक रोस्ट हो गया है तो अब इसमें हम अनियन डालेंगे। अनियन को भी हमने ब्लेंडर में चॉप कर लिया है। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। आप चाहें तो घी की जगह ऑयल भी ले सकते हैं या फिर हाफ एंड हाफ दोनों चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन घी में ये दाल ज़्यादा अच्छी बनती है। अनियन भी रोस्ट हो गए हैं तो इसमें हम टोमेटो डाल देंगे। अब इस मसाले में हम लाल मिर्च और देगी मिर्च डालेंगे। देगी मिर्च आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। नमक और हल्दी हमने दाल में ही डाल दी थी। अब हम गरम मसाला डालेंगे और मिक्स करेंगे। फ्लेम लो कर देंगे और तड़के को हम रोस्ट होने देंगे जब तक कि तड़के में से घी रिलीज़ ना हो जाए। कुकर का प्रेशर निकल गया है तो इसे हम खोल लेते हैं और दाल को चेक कर लेंगे। ये देखिए दाल का टेक्सचर, हमें इतनी ही कुक करनी है, बाकी ही ये थोड़ी सी पालक के साथ भी कुक होगी।
तड़का रोस्ट हो गया है। ये देखिए घी अलग से नज़र आ रहा है। तो अब इसमें हम पालक डाल देंगे। फ्लेम हम मीडियम करेंगे और पालक को हम तड़के के साथ रोस्ट करेंगे। नमक डालते वक्त आप ध्यान रखें कि पालक भी थोड़ी सॉल्टी होती है। पालक को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये देखिए पालक ने कितना पानी छोड़ दिया है। अब हम पालक के अंदर दाल डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये दाल बहुत न्यूट्रिशियस है and rich in iron and protein और टेस्टी तो बहुत है। अब इसमें हम रोस्टेड जीरा पाउडर डालेंगे। daalpalak को हम तीन से चार मिनट ही पकाएंगे। इसे हमें बहुत मैशी मैशी नहीं करना है, दाल को थोड़ा खड़ा ही रखना है, तभी दाल का जो मुंह में बाइट आएगा वो आपको बहुत अच्छा लगेगा। पालक दाल रेडी है और ये देखिए देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। फ्लेम बंद कर देंगे और इसे सर्व करते हैं। आप चाहें तो दाल को एक और तड़का लगा सकते हैं। तो इसके लिए हम एक पैन में घी डालेंगे, जीरा डालेंगे और साथ में लाल मिर्च डाल देंगे और थोड़ी सी देगी मिर्च। अब इस तड़के को दाल के ऊपर पोर करेंगे। चॉप्ड अनियन डालेंगे और सर्व करेंगे। palakdaltadka रेडी है। ये बहुत टेस्टी और बहुत ही न्यूट्रिशियस है। इसे आप चपाती, परांठा, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब आप भी इस दाल को बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.